वह जादा कर दिया लेकिन खर्चा इनोंने काम के परती किया यह पॉजिटिव संकित एक तोड़े से दिख रहे हैं और एक चीज और दिख रहे हैं कि इतनी जादा इनकी सेल हो रहे हैं तो इसका मतलब यह टावर में काम कर रहे हैं वो डर गई वह एक तब उसे जो आगे चल हुआ हैं मिल रहे हैं I can't I am a Automation मैं स्वागत करता हूँ आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है सार तक बज้ार से और आज बात करेंगे सर cesal Watch की और बात करेंगे सर भी पी सेयल किछ इन सब की बात करने से पहले सार आपको चीज बता दूं जो आपको मजबूत कर सकती है क्योंकि कुछ चीज़े ऐसी होती है जिसे हम सुनकर मोटिवेट होते हैं और उन चीज़ों को हम त्याग देते हैं जो हमारे साथ निगेटिव लोग जोड़ते जाते हैं सर आप कभी कभी देखना कि आपके पास जो भी शेयर हैं या आपने उसे किस सोच में लिया है तो उसके अंदर आपने वीडियो देखी और कोई आपको निगेटिव कोई आपको पोजिटिव वीडियो उसमें मिलती ही रहेगी लेकिन सई चीज आपको तब लगनी चाहिए कि जो वीडियो आप देख रहे हैं वाके में ही आपके दिल पे लग रही है तत्थो पे वीडियो है और उसके अनुसार ही आप अपनी एनलाइज करके उन से रों में बाई सेल बिलकुल अपने अनुसार करिए किसी के भी कहने पे मत करिए सर तुकि जीटियल इनफरा में पिछले दो तीन मेहिनों से लगातार ऐसी ऐसी वीडियो का सामना आपको करना पड़ा है जिसमें जीटियल इनफरा को सर 20, 50, 30, 500 तक के टार्गेट देखने को आपको मिल रहे है एक बात आपको मैं बता दूँ सर एक जंगल में एक जंगल में कुछ खजाना है दो टीम बनाई गई और दो टीम सर पांच पांच लोगों की दो टीम बनाई गई और दोनों रास्ते पे निकल गए अलग अलग दिसा में और वो खजाना ढूंडने लग गए अब एक टीम सर उसके अंदर ठीक थी और दूसरी टीम भी ठीक थी लेकिन जो उसके साथ जुड़ेवे लोग थे ना वो गलत थे यानि जो उनको चला रहा था वो तो ठीक था और जो दूसरे लोग उनसे जुड़ गए थे एक टीम का वो गलत थे सर तो जैसे जंगल में आगे बैड़ते हैं किसी को कुछ गड़ा दिखा तो डर प क्योंकि शेर मार्किट में उतार चड़ाओ पल पल आते रहेंगे अगर किसी की एनलाइस इस तरीके से है कि उसने जो टार्गेट देखे हैं तो उससे पहले उसमें कुछ आपको प्रोब्लम आये ना तो फिर वो सर एनलाइस बिल्कुल भी नहीं होती क्योंकि शेरों की जो साथ दे रहे थे आपसका और दूसरे लीडर अलग था बाकी लोग अलग तरीके से तो वह कभी भी पैसा नहीं कमा पाएंगे इसलिए उनको खजाना नहीं विला किसको खजाना जो सर डर से भी जीत रहा है गड़ों से भी कूद रहा है और गली गली में जो रुकावाट आ जा रहा है यही मार्किट का एक रूल है इसको आपको समझना पड़ेगा तो बात करते हैं सर बीपी सीयल की इसलिए बात करेंगे कि कुछ दिन पहले सरकार ने कहा था कि वह अपनी पूरी की पूरी हिस्सेदारी को बेचने के लिए निवेशक ढूंड रही है अब को टूंडा लेकिन उनको नाकामी ही हाथ लगी है पर केंदर सरकार ने आप मन बनाया है जो उनका 52.98% का जो इसके अंदर से वह एक टोथा ही बेचने का मन बना रही है जानी कि जो government company थी उसमें से सरकार अपना 52.8% में से एक चोथाई बेच रही जानी कि 20-25% का अपने इस्सेदारी के लिए वो निवेसक खोज रही है तो कही न कई ऐसी भी न्यूज आपको देखने को मिलती है कि कह दिया कि बैंक प्राइवेट हो गया फिर अगले दिन कुछ नहीं खबर आती कोई करे कंपनी प्राइवेट हो रही है फिर अगले दिन खबर आती नहीं मिले घराक तो इस तरीके से भी शेर मार्किट में उतार चड़ाओ उस स्टेटमेंट से आ जाते हैं तो अब सरकार पूरा स्टेक ना बेच कर अपना 20-25 प्रसेंट का स्टेक बेचेगी इसलिए आपको शेरों में तोड़े दिन तक के या एक-दो दिन आपको चोटी मोटी की गिरावट देखने को मिलेगी तो बात करते हैं सर जी जादा कर दिया कि सुनने वालों की जो इंद्रिया है ना वो भी डगमगा जाएगी और दिनके पास सेर हैं वो तो फिर घबराई जाएंगे भई यह हुआ क्या हुआ कि इतना जादा इन्होंने लोस्ट कर दिया है जो एक अपने आप में ही ड्राने वाली बात बन जाती है आपको एक बात में और बता दूँ कि कमपनी ने सर 37,236 फेक का इंकम की है तो ये भी एक देखने वाली बात है कि जिस कमपनी का शेर प्राईजी एक रुपे करीब में चल रहा है वो 37,236 लाग की सेल कर रही है ये भी आपको एक चोकाने वाली बात मिल रही है सर अब इनक तो जो भी नुकसान हुआ है लोस हुआ है वो किसले हुआ है कि 56,238,050 रुपे करीब का खरचा कर दिया है तो रहा पर यह चीज देखी जा रही है कि जितने भी धय खरचा कर रही है वो अपने काम को बढ़ाने के लिए यही खर्चा कर रही है जिस कमपनी की से इतने AhPay危ous में हो कुछ भी ना होता था तो मामूली सी बात है 2022 1500 इतने की इसे लोती सेल इनकी जादा हो रही है हमारा मन लल्चा कैसे रहा है कि 28,000 जो इनके टावर है उसके साथ यह आगे बढ़ रहा है और 5G में हमारी उम्मीद यह बार-बार जो जका रहा है टावर के लिए यह काम करेगा तो इस बेस में इस मन को हमारे मजबूत कर दिया और इसमें हमने शे 200 अब नाफ़े यह बरबाद करने के लिए काफी हो जाते हैं अगर 500 शेर बरबाद हो रहे है तो होनेあगर धो तो 500 शेरी तो पांसो शेरी आपको बात बइंगे आपको इसलिए बात बता दू कि उम्मीद करना यह इसलिए गलत ही बढ़ा है उसे देखते हुए इसका जो लोस है इतने हजारों में आ गया है सर तो मैंने आपको यह बता दिये कि इसमें काम है और काम इसके अंदर चल रहा है तो अब इसकी जो शुरुवात होने वाली है दीरे दीरे आपको लोवर सरकिट फिर अपर सरकिट से फिर से ऐसे सिलसले चलेंगे क्योंकि आजबी कई हजार इसके अंदर को कोई खरीद रहा है किए यह तो आमिकर नहीं पता लेकिन इसके जो इतना किThere आने के बाद कोई शेर इतने हजारों में खरीदे लाकों में खरीदे तो ये भी एक सोचने वाली बात हो जाती है आगे से हमें एक चीज़ देखनी पड़ेगी कि जी टील इंफरा शेरो या कोई सबी शेरो जिस तरह से इनकी प्राइज होती है एक से पांस साथ रुपे के बीच म उसमें जादा सेर हमें लेकर बिल्कुल भी नहीं बैटना है ये मेरी बात आप बिल्कुल ध्यान से सुनो सर मिलना और ना मिलना ये बात की बात होती है कहीं कहीं के लोगों के बड़े बड़े शेरों में पैसे डूब जाते हैं ये बात भी सोचने वाली होती है और कहीं कह लोग चोटे शेरों से पैसे कपालेता है और कुछ लोग बड़े शेरों से पैसे कमा लेता है ये आपको जाननीं होगी तो सब निए दिमाग लगता है और दिमाग इसके अंदर वह कह रहा है कि जब इसका इतना जादा लोस हो गया है तो कमपनी को उभरने में अब फिर से साल से दो साल तीन साल चार साल लगेंगे लगेंगे और उस बीच अगर ये दो तीन रुपे चार रुपे पांच रुपे फिर जाता हुआ दिखा तो वहां पर अपने दिल को बिलकुल समाल लेना क्योंकि उछाल के बाद जो गिरावाट आती है उसी में लोग फस्त है तो सारी संभावना यह है कि लोस बहुत जादा आ गया खर्चा बहुत जादा कर दिया लेकिन खर्चा इन्होंने काम के पर्ति किया यह पॉजिटिव संकित एक तोड़े से दिख रहे हैं और एक ले नहीं है तो मेरा मानना ऐसा 500-1000 लेकर बूलना पड़ेगा और बाकिश जो दिमाग है में एच एफ सील जैसे शेरों में भी लगाना पड़ेगा मैं आपको फिर से कह रहा हूं ज्यादा कमाने की तमन्ना में थोड़े मत गवा कर बैठ जाना मैं आपको बता दू किसी को भी खरीदने और किसी को भी बेचने की सलाह नहीं है सारी चीजें आपको अपने जुआरा ही अनलाइज करनी है आपको यह देखना है कि इसके अंदर पोजिटिव संकेत बन रहे हैं और 80% इसके अंदर निगेटिव संकेत बन रहे हैं तो सर बीपी सील में सरकार आप 25% की अपनी इससेदारी बेचने के लिए निए वेसक डूंड रही है पहले जो 100% बेचने की गोसना कर चुकी ती जिसमें वो नाकाम रही थी और जीटियल इनफरा ने ज्यादा लोगों के दिल नहीं दिमाग को भी आज तोड़ दिया है इस बात को भी आपको ध्यान देना है तो चीटी को आटा दीजे गाएं को रोटी दीजे अपने बच्चों को जादा सी जादा प्यार कीजिए क्योंकि बच्चे ही आपके मासूमियस से किस्मत पलटेंगे तो अब फिर मिलेंगे आपसे ने वीडियो के साथ जब तक के लिए नमस्कार